प्रवालों और पतनी आश्वर्या पर तलाक के मौपचे के रूप में करोणों रूपे मांग करने का आरोप भी लगाया है तेज प्रताप यादों ने कहा कि मैं पिछले चार साल से फैमली कोर्ट में चल रहे तलाक के मामलों में दुर्दशा का सामना कर रहा हूं तेज प्रताप यादों ने एक वीडियो संदेश की जरीए ये भी कहा कि मेरी सर्वजनिक छबी को बरबाद करने की पूरी प्लानिंग चल रही है वो मेरे परिवाल को नश्ट करने की कोशिच कर रहे हैं वो मेरे पिता, मा, भाई और बहनों को निशाना बना रहे हैं मेरे पास मेरे ससुराल बालों के खिलाब कई वीडियो और आडियो सब उत है चूकि ये मेरी पत्नी से संबंदित है इसलिए मैं उनके छबी को खराब नहीं करना चाहता आपको बताते हैं कि करीब तीन हबते पहले तेज प्रताप और उनकी अलग रह रही पत्नी एश्वरिया राय तलाग की काउंसलिंग के लिए पटना हाई कोट में पेश हुए थे इससे पहले मई 2022 में एश्वरिया ने कोट में अरजे दाकिल कर जाधा गुजारा भत्ता देने की मांग की थी तेज प्रताप यादो की शादी 6 महीने से कम चली थी 12 मही 2018 को दिवंगत पूर्व मुख्य मंतरी दरोगा प्रसाद राय की पोती एश्वरिया राय के साथ शादी के बंधन में बंधे थे 12 साल नवंबर में एश्वरिया ससुराल से रोते हुए बाहर आई थी और ससुराल पक्ष पर प्रताडित करने का आरोप मेडिया में लगाय था जिसके बाद पूरे बिहार में एक संसनी फैल गई थी लालू और राबडी देवी ने अपने लाटले के लिए काफी पढ़ी लिखी और बेहत खोपसूरत एश्वरिया को चुना था एश्वरिया के पिता चंद्रिका राय लालू प्रसाद यादों के करीबी निताओं में से एक रही है ऐसे में राबडी देवी कई बार उसकूली सिक्षा पटना में हुई और फिर उट्य सिक्षा के लिए वो दिल्ली में चली गई। एश्पर यापक्ष ने 10 कुरों रुपए में समझाता करने की बात कही है जबकि तेज प्रताप इतनी बड़ी रकम देने को राजी नहीं दिखाई पड़ रहे हैं। सबसे पहले देखने के लिए।